Mental health care act 2017 में कौन सी व्यक्ति मेंटल हॉस्पिटल में एडमिशन कर सकती है, ले सकती है, उसके बारे में जानकारी देने के लिए वीडियो है। मेरा नाम है Dr. Deepak Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। Maharashtra में Akola में प्रैक्टिस करता हूँ। Mental Health Care Act 2017 में चैप्टर 12 में सेक्शन 85 है, 85, उसमें पॉइंट वन करके है। उसमें लिखा है कि इंडिपेंडेंट पेशेंट या इंडिपेंडेंट एडमिशन मतलब क्या। तो इंडिपेंडेंट पेशेंट या इंडिपेंडेंट एडमिशन मतलब वो है कि मानसिक आरोग्य आस्थापना में, मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट में वो मनोरुग्ण अपना इलाज कर सकता है जिसको क्षमता है निर्णय लेने की, या जिसको समझ है कि मुझे मानसिक बीमारी है और वो खुद होकर यदि आता है और जिसको समझ है या बहुत ही कम सहायता की ज़रूरत है, बाहर से बहुत ही कम सहायता की ज़रूरत है, ऐसा व्यक्ति जो आता है और रिक्वेस्ट करता है कि एडमिशन करना, तो वो एडमिशन को बोलते हैं इंडिपेंडेंट एडमिशन या इंडिपेंडेंट पेशेंट। और मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट में सभी एडमिशन जो है वो इंडिपेंडेंट एडमिशन ही होनी चाहिए, ऐसा कहा गया है। ऐसा कुछ हो सकता है कुछ अपरिहार्य कारण या एक्सेप्शनल केसेस, अनअवॉइडेबल सर्कमस्टेंसेस कि जहाँ सपोर्टेड एडमिशन होंगी, जहाँ पेशेंट अपना निर्णय लेने की उसको क्षमता नहीं है, सपोर्ट करने की ज़रूरत है उसको, और ऐसे इसमें फिर एडमिशन हो सकती है। तो वो कंडीशन छोड़ के बाकी सभी एडमिशन जो है वो इंडिपेंडेंट एडमिशन होनी चाहिए या होंगी। अब जो व्यक्ति ऐसा खुद को समझता है कि मुझे मानसिक बीमारी है, जिसको खुद को निर्णय लेने की क्षमता है, तो सेक्शन 86 में ऐसा कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति जो नाबालिग नहीं है, मतलब जो माइनर नहीं है, जो 18 साल के ऊपर है, ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसको ऐसा लगता है कि नहीं मुझे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, वो व्यक्ति मानसिक आरोग्य आस्थापना जो है, मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट, उसके मेडिकल ऑफिसर के तरफ अर्जी कर सकता है, रिक्वेस्ट कर सकता है कि भाई मुझे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, और वो रिक्वेस्ट लेके मेडिकल ऑफिसर फिर उसकी जांच कर सकता है। और मेडिकल ऑफिसर ही संतुष्ट है कि यह व्यक्ति जिसने रिक्वेस्ट की हुई है कि उसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, उसको गंभीर या तीव्र स्वरूप की बीमारी है और उसको हॉस्पिटल में एडमिशन करके इलाज करने की ज़रूरत है, ऐसे व्यक्ति को दाखिल कर सकता है। मगर उसने उस समय ये भी देखना चाहिए कि यह व्यक्ति जो अर्जी कर रहा है, जो रिक्वेस्ट कर रहा है, उसके ऊपर कोई भी फोर्स नहीं है, कोई भी प्रेशर में आके वो अर्जी नहीं कर रहा है, खुद होके खुद के मर्जी से वो अर्जी कर रहा है, और वो अर्जी करके उसको इंडिपेंडेंट एडमिशन या इंडिपेंडेंट पेशेंट करके मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट का मेडिकल ऑफिसर उसको हॉस्पिटल में दाखिल कर सकता है। यदि उसको ट्रीटमेंट के बारे में समझदारी नहीं है, यदि वो ऐसा व्यक्ति, पॉइंट नंबर तीन में ऐसा कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति कि जिसको ट्रीटमेंट के बारे में समझदारी नहीं है, क्या ट्रीटमेंट है, निर्णय लेने की क्षमता नहीं है, वो निर्णय ले सकता नहीं है, ऐसा व्यक्ति जो है उसको इंडिपेंडेंट एडमिशन करके भर्ती किया नहीं जा सकता। जिसको मालूम ही नहीं कि क्या हो रहा है, डिसीजन नहीं ले सकता है, उसको मालूम नहीं कि क्या अर्जी कर रहा है, मतलब उसको कुछ पता नहीं है, ऐसा ऐसे व्यक्ति को इंडिपेंडेंट एडमिशन करके एडमिशन नहीं कर सकते हैं। चौथा पॉइंट जो है कि ट्रीटमेंट करने के लिए ऐसे व्यक्ति को, इंडिपेंडेंट एडमिशन के ऐसे व्यक्ति को ट्रीटमेंट करने के लिए लिखित परमिशन की ज़रूरत है, इन्फॉर्म कंसेंट की ज़रूरत है। और ऐसा व्यक्ति अपने मर्जी से हॉस्पिटल से कभी भी छुट्टी ले सकता है। तो यह इंडिपेंडेंट पेशेंट या इंडिपेंडेंट एडमिशन की प्रोसीजर जो एक्ट में कही गई है। तो अभी कोई भी व्यक्ति जिसको ऐसा लगता है कि मैंने इलाज करना ज़रूरी है और भर्ती करके इलाज करना ज़रूरी है, वो व्यक्ति खुद होके अर्जी करके कोई भी मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट में एडमिशन खुद की करवा के इलाज कर सकता है। यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़रूर सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो और यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.